दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए Bihar के बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। बड़ी खबर, Bihar के कई जिलों में बारिश का अलर्ट, मौसम विभाग की चेतावनी, ट्रेनों को किया गया कैंसिल। जी हां, Bihar में इन दिनों मौसम का मिजाज बिल्कुल बदला हुआ है। राजधानी Patna में पिछले दो दिन से देर रात मौसम में बदलाव हो रहा है। दिन में तेज धूप और रात होते ही बारिश होते जा रही है। कोसी सीमांचल, पूर्व Bihar और उत्तर दक्षिण Bihar हिस्सों में बारिश की चेतावनी जारी की गई है। मौसम विभाग के मुताबिक Bihar के लगभग आधा दर्जन से अधिक जिलों में बारिश होने की आशंका है। साथ ही इन इलाकों में ठनका गिरने की भी चेतावनी दी गई है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटे में पूर्वी चंपारण, supaul, पश्चिमी चंपारण, Araria, kishanganj और purnea में गरज के साथ बारिश हो सकती है। वहीं दूसरी ओर दक्षिण Bihar और इसके आसपास एक चक्रवर्ती स्थिति बनी हुई है। साथ ही Bihar के लोगों को लगातार दो दिनों से बारिश होने से उमस से राहत मिली है। मौसम विभाग की माने तो 24 अगस्त तक Patna, गया, nalanda, shiekhpura, nawada, बेगूसराय, lakhisarai, jehanabad के कुछ स्थानों पर बारिश का पूर्वानुमान है। वसुधा केंद्र पर बनेगा लेबर कार्ड, 26 अगस्त को पीएम मोदी करेंगे शुभारंभ। जी हां, देश के किसी भी क्षेत्र में रह रहे असंगठित मजदूरों का अब लेबर कार्ड बनेगा। इस कार्ड से उन्हें सरकार के पास रोजगार तलाश करने में आसानी होगी। इस योजना की शुरुआत 26 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। शुरुआत के बाद जिला के हर कमान सर्विस पर निःशुल्क इसका पंजीयन होगा। 16 से 60 साल आयु वाले हर असंगठित मजदूर का कार्ड बनेगा। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनकम टैक्स, आईटीआर और ईपीएफओ अकाउंट वालों का योजना से कार्ड नहीं बनेगा। इसे बनवाने के लिए मजदूरों को आधार कार्ड, बैंक पासबुक और खुद का मोबाइल नंबर लेकर जाना होगा। इस योजना का लाभ शहरी तथा ग्रामीण क्षेत्र में कार्यरत असंगठित क्षेत्र के मजदूर को मिलेगा। रिक्शा चालक, सफाई कर्मचारी, बड़े मिस्त्री, राजमिस्त्री, प्लम्बर, महिला और पुरुष किसान भी इसका लाभ उठाएंगे। बड़ी खबर, Patna के गांधी घाट पर 23 अगस्त यानी आज से शुरू होगी गंगा आरती। लोकसभा सदस्यों के दौरे को देखते हुए निर्णय। जी हां, गंगा घाट पर एक बार फिर गंगा आरती की शुरुआत होने वाली है। दरअसल गंगा नदी के जलस्तर में लगातार कमी और लोकसभा सदस्यों के दौरे को देखते हुए पर्यटन विभाग ने फैसला लिया है कि 23 अगस्त यानी आज से गंगा आरती शुरू की जाएगी। Bihar के पर्यटन मंत्री नारायण प्रसाद ने बताया कि लोकसभा सदस्यों की एक टीम Bihar में जल परियोजना का निरीक्षण करने आ रही है। लोकसभा के सदस्यों ने गंगा आरती देखने की इच्छा जताई है, इसीलिए गांधी घाट की ऊंचाई वाले स्थानों को चिन्हित करते हुए गंगा आरती की व्यवस्था करने के लिए विभागीय अधिकारियों को कहा गया है।
बड़ी खबर, Bihar के किसानों को अब सब्जी बेचने के लिए बाजार नहीं जाना होगा, तरकारी ऐप पर बेच सकेंगे आलू, प्याज और टमाटर। जी हाँ, Bihar सब्जी उत्पादक किसानों को अपना उत्पाद बेचने के लिए बाजार जाने की जरूरत नहीं होगी। उन्हें केवल तरकारी ऐप पर सब्जी की मात्रा और दर डालनी होगी। उसके बाद सब्जी उत्पादक की समिति खुद उनके खेत में जाकर सब्जी खरीदेगी। सहकारिता विभाग जल्द तरकारी ऐप विकसित कर किसानों के लिए जारी कर देगा। खास बात यह है कि यह ऐप इंटरैक्टिव होगा, यानी दोनों ओर से दर को लेकर मोल जोल भी किया जा सकेगा। साथ ही यह जानकारी भी दी जा सकेगी कि उनके खेत की सब्जी किस दिन कितनी मात्रा में तोड़ी जा सकेगी। इस पूरी व्यवस्था की शर्त यह है कि सब्जी उत्पादक किसानों को अपने जिले की सब्जी उत्पादक समिति से जोड़ना होगा। अभी राज्य के मात्र लगभग पच्चीस हजार किसान ही समितियों से जुड़ सके हैं। हालांकि इसके लिए वेजपेड ने किसानों का सर्वे कर लिया है, लेकिन संस्था आंकड़े की सार्वजनिक नहीं करेगी। विधानसभा में भी एक प्रश्न के जवाब में सरकार ने आंकड़े जारी करने से मना कर दिया था। केंद्रीय राज्य मंत्री अश्विनी चौबे का बड़ा बयान, बक्सर में बनेगा देश का सबसे बड़ा और आधुनिक चावल गोदाम। जी हां, केंद्र सरकार के सहयोग से बक्सर में चावल भंडारण के लिए विशाल गोदाम का निर्माण कराया जाएगा। कुल 33 करोड़ रुपए की लागत से 11 एकड़ जमीन पर अत्यंत आधुनिक यह गोदाम देश का सबसे बड़ा अनाज का गोदाम होगा। केंद्र सरकार ने बक्सर लोकसभा क्षेत्र में दो सेलो गोदाम निर्माण की हरी झंडी दे दी है। पहला इटाढ़ी प्रखंड के बेरी गांव में तो दूसरा मोहनिया प्रखंड के सोयारा में स्थापित किया जाएगा। यह जानकारी केंद्रीय खाद्य एवं उपभोक्ता तथा वन एवं जलवायु परिवर्तन राज्य मंत्री अश्विनी चौबे ने दी है। बड़ी खबर, Bihar के इस कॉलेज ने छात्राओं के लिए लागू किया ड्रेस कोड, लहराते बालों पर बैन, सेल्फी लेने पर रोक। जी हां, Bihar के भागलपुर के एक महिला कॉलेज ने छात्राओं के लिए एक ड्रेस कोड लागू किया है। इस पर घमासान मच गया है। जिले में स्थित महिला कॉलेज सुंदरवती महिला विद्यालय द्वारा जारी इस ड्रेस कोड के तहत अब छात्राओं के लहराते और खुले बाल पर प्रतिबंध लगाया गया है। आरजेडी से जुड़े छात्रों ने इसे तुगलकी फरमान बताया है, तो अन्य छात्रों ने इसकी तुलना शरिया कानून से की है। कॉलेज प्रिंसिपल की तरफ से जारी आदेश के तहत अब छात्राएं कॉलेज परिसर के अंदर सेल्फी नहीं ले सकती है। आदेश में कहा गया कि बाल खुले रखने वाले छात्राओं को कॉलेज में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। कॉलेज की कमेटी के निर्णय पर भी प्रिंसिपल ने मुहर लगा दी है। नोटिस के अनुसार छात्राओं को सख्त निर्देश दिया गया है कि वो खुले बालों की जगह एक या दो चोटी बनाकर कॉलेज आए। कॉलेज में लगभग 1500 छात्राएं पढ़ती है। नए सेशन में रॉयल ब्लू कुर्ती, सफेद सलवार, सफेद दुपट्टा, सफेद मोजे, काले जूते और बालों में एक या दो चोटी बनाकर आए। वहीं सर्दियों में रॉयल ब्लू ब्लेजर और कार्डिगन पहने को अनिवार्य कर दिया गया है।
स्नातक पास बेटियों के खाते में पचास हजार रुपये भेजेगी Bihar सरकार, इंटर पास को मिलेंगे इतने रुपये। जी हाँ, Bihar में इंटर और स्नातक पास अविवाहित लड़कियों के लिए अच्छी खबर है। इकतीस अगस्त तक मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना की राशि लाभार्थियों को उपलब्ध होगी। शिक्षा विभाग की ओर से पहली किस्त के रूप में तीस करोड़ रुपए प्रोत्साहन राशि जारी की गई है। जरूरत पड़ने पर और राशि की निकासी होगी। राज्य की बारह हजार स्नातक पास अविवाहित लड़कियों को पचास पचास हजार रुपये मिलेंगे, जबकि इंटर पास करने वाले लड़कियों को प्रोत्साहन राशि के रूप में पच्चीस पच्चीस हजार रुपये दिए जाएंगे। बड़ी खबर, Bihar सरकार कन्या विवाह योजना के तहत कर रही है आर्थिक मदद, जानिए कैसे ले सकेंगे इसका लाभ। जी हाँ, मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना के तहत दो हज़ार इक्कीस-बाईस में अब तक पच्चीस हजार लड़कियों को योजनाओं का लाभ दिया गया है। वहीं बारह हजार लड़कियों का आवेदन स्वीकृत किया गया है, जिन्हें सितंबर तक ऑनलाइन माध्यम से राशि भेज दी जाएगी। साथ ही बीपीएल परिवार को इस योजना से ज़्यादा से ज़्यादा जोड़ने के लिए जिलों को दिशा निर्देश समाज कल्याण विभाग की ओर से भेजा गया है। आपको बता दें कि Bihar सरकार ने पिछड़ी अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति की लड़कियों के लिए कन्या विवाह योजना की शुरुआत की थी, ताकि इस योजना का लाभ वैसे परिवार के लड़कियों को मिल सके जिनकी आय कुछ भी नहीं है। ऐसे में लड़कियों की शादी कम उम्र में कर देते हैं। इन परिवार को योजना से जोड़ने, दहेज प्रथा व कम उम्र में होने वाले शादी को रोकने के लिए इस योजना की शुरुआत की गई है। योजना का लाभ लेने के लिए ऑनलाइन पोर्टल पर फॉर्म भर सकते हैं। इसके बाद लड़कियों की शादी के समय राज्य सरकार एक मुफ्त पाँच हजार की राशि देती है। इस योजना की पूरी राशि लड़की के खाते में सीधे जाती है। बड़ी खबर, Bihar में अब बिजली चोरी की कोशिश करते ही control room को मिल जाएगी सूचना, स्मार्ट मीटर से छेड़छाड़ पड़ेगा महंगा। जी हाँ, Bihar में अब बिजली मीटर से छेड़छाड़ करना महंगा पड़ेगा। Bihar में स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगते ही बिजली चोरों की संख्या में कमी आने लगी है। फिलहाल राज्य में करीब दो लाख स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाए जा चुके हैं। वहीं इन मीटरों से छेड़छाड़ कर बिजली चोरी के मामले तीन अंकों तक भी नहीं पहुंचे हैं। इसका कारण यह है कि स्मार्ट प्रीपेड मीटर विशेष तकनीक से बनाए गए हैं, जिसमें बिजली चोरी की किसी भी कोशिश की जानकारी तुरंत बिजली कंपनी के control room को मिल जाती है। इसके बाद बिजली कंपनी की टीम उपभोक्ताओं के यहाँ सीधे पहुंचकर कार्रवाई कर सकते हैं। खबर, Bihar पंचायत चुनाव में राजनीतिक दलों के झंडे बैनर लगाए तो रद्द कर दी जाएगी उम्मीदवारी। जी हाँ, Bihar में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव का काउंटडाउन शुरू हो गया है। महज चौबीस घंटे के बाद ग्यारह चरणों में होने वाले चुनाव की अधिसूचना जारी होगी। आयोग की अधिसूचना के साथ ही त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के भावी उम्मीदवार अपना नामांकन कर सकेंगे। राज्य में पहले चरण के लिए चौबीस सितंबर को वोट डाले जाएंगे। पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी होने के पूर्व आयोग हर लिहाज से शांतिपूर्ण और निष्पक्ष चुनाव कराने की तैयारी में जुटा है। इसी कड़ी में जिलों को नए नए दिशा निर्देश भेजे जा रहे हैं। इसी कड़ी में निर्वाचन आयोग ने सख्ती करते हुए प्रत्याशियों के लिए अनिवार्य कर दिया है कि वे किसी भी राजनीतिक दल के झंडे बैनर अपने चुनाव प्रचार के दौरान इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। आयोग ने स्पष्ट कर दिया है कि Bihar में त्रिस्तरीय पंचायत दलीय आधार पर न होकर गैर दलीय होते हैं। ऐसी स्थिति में यदि कोई प्रत्याशी किसी राजनीतिक पार्टी का झंडा बैनर इस्तेमाल करते पाया जाएगा तो उसकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी।